तो सातियों बंदे भारे ट्रेन सामने से आती हुई और लोगों में बड़ा उत्सा है देखने के लिए ट्रेन को जैसे जैसे ट्रेन इस्टेशन के नजदीक आती जा रही है लोगों में उत्सा बढ़ता जा रहा है लोग डोल नगाड़े के साथ डांस कर रहे हैं और वहीं पिर्शासन भी वहीं पिर्शासन भी मुझतेदी से तैनात है क्योंकि ट्रेन अपने आप में प्रदानमंतरी जी ने जिसका आधन किया है कितनी सुन्दर लग रही है ट्रेन वंदे भारत ट्रेन भारत का अभिमान भारत जिसान अपने आप में अध्वूत नजारा है त्यासिक नजारा है आजाधी के 75 वर्स बाद साइध ही ऐसा मोका है कि किसी ट्रेन को लेकर जंता में इतना उत्सा है आप देखिए किस तरह से लोग इंतजार में है और आगे भी मैं आपको दिखा दूँ आजारों की संख्या में लोग यहां पर पहुंचे हैं और ट्रेन का अधिदार कर रहे हैं यह वंदे भारत ट्रेन है और वंदे भारत ट्रेन को लोगों में उत्सा है और मुझे लगता कि आज जो पहली आतर है वो लोगों के लिए फ्री की गई है आए चलते हैं और लोगों से वंदे भारत ट्रेन के अंदर बैठ कर हम रिव्यूज भी लेंगे लोगों के क्या ट्रेन को लेकर रिव्यू हैं अंदर से घुम कर आए बिल्कुल बहुत अच् है और लोग मैं आपको दिखा रहा हूं किस तरह से अभी वी उत्सा में हैं अच्छी आए ट्रेन के क्लीनिंग स्टाफ से रहे वाँ पर इस शुन करके दे रखा है कितना इस्टाफ पूरी ट्रेन में क्लीनिंग का सर्चार फोर एक बोगी में कितने बच्चे एक बोगी मे सब्सक्राइब करेंगे कहां से हैं बेटा टीटी टीटी बने हैं हम रादाबाद से आए इस ताई मुलादाबाद में रुके हुए लेकिन अभी हम लगनों जाएंगे उसके बाद दुबारा से मुलादाबाद आएंगे तो यह स्काउट के बच्चे है मुरादाबाद से टी टी आई जो सहस्ता है उसके माध्यम से पहुंचे हैं जी नोर्दन रेल्वे गृप से खाना मिलाएं कैसा खाना था बताओं पर टेस्टी था पनीर की सब्जीती ताल थी राजमा था और आलो की सब्जीती फुलाओ थे बच्चे बड़ा एंजोई कर रहे हैं खाना का रहे हैं देखिए इस्टाप भी बड़ा वैल फिनिश्ट हैं ड्रेस अब और खाने के लिए अलाग अलाग बिल्कुल फ्रीज और यह तेमपरेचर हैं जो खाने को घरम रखेंगे वो मशीने लगी हैं अच्छा एक्स्पीरियंस है जैसे कि टच लाइट एंड सीट पर पर्सनली प्लग दे रखें हैं और चार्जिंग प्लग कमफर्टेबल कमफर्टेबली सीट्स है काफी मॉडिफाइब बनाया गया है तो लगातार आपको बंदे भारत ट्रेन से हम यह रिपोर्टिंग दिखा रहे हैं और ट्रेन के अंदर की वीडियो जाब तक पहुंचा रहे हैं और सीधा प्रंटेन के अंदर से देखी है लोगों आपना खाना पीना साथ करते जा रहे हैं एंज ए — इस्कुल ही बच्च्छे हैं आपका तनुषका तनुषका किस स्कूल से हैं मुरादाबास से तो आज स्कूल की तरह से बंद भारत पें जा रहे हैं नहीं नौर्थन रेलवे अच्या इसका इसकाइट नुखा नदर आपका मिना नम सूरज है पानी जो भी जो बहुत अच्छी है इनकी जो इंट्रेक्शन कर रहा है जो भी मलब है जो बहुत अच्छी आज माने नहीं है प्रदान मंत्री जी द्वारा रेल्वे का जिस्प्रका आदोनी की करन किया गया है इसमें 85 जार करोड उपया का लागत से एक प्रोजक्ट सुरू किया गया है इसके ताहती देहरा दून से लखनाउ तक के लिए बंदे भारत एक्सप्रेज जो रेल्वे का निर्माण इस समय रेल्वे के विकास में सयोग दे रहा है माने प्रदान मंत्री जी की सोच जो विक्सित भारत 2047 का वीजन ले करके चलिया उसी की ताहता आज भा देशबासियों के लिए उत्राघंडों चाहें उत्तर प्रदेशों उनके लिए एक हर्ष का महौल है और सभी लोग देश के 140 करोड़ युवा देश के 140 करोड़ लोग इसके लिए हतुस साइज है और इसी के ताहता आज मंदल मुरादवाद में ये टेन अब पहुंच चुहान है और मैं लगाता है निश 24 का संपादक हूँ और बहुत अच्छा लग रहा है आज 022 जो है 27 जो गाड़ी संक्या है देरदूम से जो आज लखनों के लिए नई बंदे वारत का संचालन किया गया है बहुत बढ़िया है और बहुत बढ़िया है और बहुत बहुत है वहार बहुत इस थाहा है क्योंकि पहली वार ये गाड़ी जो है अपने रूड़ पर आई ए जो लखनों के लिए और यहां से जितने भी हमारे नेता लोग है जो भी हमारे बिदायक लोग है उनको भी बहुत बड़ा इसका फाइदा होने वाला इस चीज को देख जो है का जो भी किराया बड़ा महंगा बताने आम जंता को क्या फायदा होगा किराया को यहां सा महंगा भी नहीं है और माय ना जाए तो आधर 1100 रुपे का टिकेट है कोई ऐसा नहीं है हो सकता बात में फिर बतल हो जाए थोड़ा सा कोगे भी श्टार्टिंग है गाडी की उसके आधर जानकारी मिली क्या होना क्या निए लखनों से लखनों जाएंगे लखनों जाएंगे मैं जाने दुरकबार सेट्बा देहरादूर को बिलॉंग करता हूं और यह नई चेन्ट में आज बहुत सुद्धा भी जी जा रही है हार तरह से देखवाल हो रही है और लोग मह है तिवारी है और मैं देहरादून से यहां लखनों के लिए ट्रावल कर रही हूं और आज स्वभागी के वात है लेक आम वेरी ग्रेटफुल कि हमें मिनिस्ट्री ऑफ रेल्वेस की मुझे इनाउग्रेशन के टाइम पे और मतलब मौका मिला इसमें बैठने का और ट्रेन बहुत ही कमफर्टेबल है इसपेशियस है और जरने बहुत अच्छा है और रायक्ष भर्ण अच्छा जाने पीने के लिए लिए सटाफ बहुत अच्छा है तो अब और इतना टाइम हमारा बच्छा टाइम कंज्यूमिंग नहीं है अड्मॉस्फिर बहुत फ्रेंडली लगातार आपको मैं वंदे भारत ट्रेन से ये फुटेज ट्रेन के अंदर से दिखा रहा हूं ये ट्रेन देहरादून से चली थी सुबह नो बजे और अभी किते टैंग हुआ है एक बजा है और एक बजे मुरादाबाद पहुंची और मुरादाबाद में भवे स्वागत इ चाहे उत्सुकता वाले सातियों जो इस ट्रेन के देखना चाहाने थे वह सब इस ट्रेन के अंदर बैठे हैं और ट्रेन चल चुकी है लखनु के लिए सुबह नो बजे जैसा कि मैंने पहले बताएगी ट्रेन सुबह नो बजे दैरादून से चली थी और आभी ये लखनों है मुझे मैं बरेली ही उतर जाओंगा क्योंकि बरेली में दो दिवस्य बुद्ध कता कायोजन है जहां पर हमारे बोधाचार्य सुर्द राही जी अपनी प्रस्तुति भापर दे रहे हैं तो ये ट्रेन का पहला सबसे पहला डिबाई इंजन के बाद का जिसके मैं दिर्श्य लम्हें है अतियासिक दिन है आज का बंदे भारत ट्रेन लखनों की तरफ मुरा जी तो ये पहला डिबाई जिसमें मैं बैठा हूं और मेरे पीछे इंजन है जहां पर जो गाली के कोश साब हो बैठे है ये बड़ी आज बड़ी सुन मतलब आज अतियासिक दिन है इस ट्र पूरू हुए दहरा दून से मेरे साथ वंदे बारत ट्रेन में दीपक है जो क्लीनिग डपार्टमेंट से हैं डीपक किस तरह काम है काम है मतलब कुछ घंदा हो जाए गदा कुछ पर तो कितने वसे कितने बचंदी आपका की है तर हमारी जैसे अब आट्रेंट ग कि तो यह दीपक है जो किलीनिक डिपार्टमेंट से हैं मैं तमाम जो वंदे ट्रेन के अंदर जो आप लोगों की मदद के लिए लोग है उन सबसे चल्चा करूँगा चाहे वो आयर सिटी के लोग हो वेंडर हो या टीटी साहब हो ड्रेवर साब से भी आपकी बात कराने की कोशिश करूँगा जिससे कि आप समझ सकें के पिर्दान मंतरी जी के आवान पर चली है पिर्दान मंतरी जी ने जिसका उद्गाटन किया है उसके अंदर स्टाफ भी उसी तरीके का है जो आपको एक फ्रेंडली एट्मोस्पेर यहा जो आपको एहसास कराएंगे कि यह प्रिदान मंतरी जी की सोच थी उस सोच में आप लोगों के लिए फ्रेंडली एट्मोस्पेर कैसे क्रेट किया जाए मेरा नाम पारज है मैं मुरादवास्चा है हूं चित्रूप इंटर्गॉलिस सेवंध क्लास तो आज आप फुली एस इस वंदे भारत सुपर फास्ट एक्सप्रेस मैं 47 का हूं अज यह अच्छी ट्रेन है एसी फुल एसी ट्रेन है सर बहुत अच्छा लग रहा है हमें यहां पे बैठके मैं नम अच्छी है मैं इसकूल नेम इस बिकेस मैं क्लास इस विप ट्रू प्रिफ्ट के लें पता था क्या बच्चे ट्रेन क्या होंचे किया चैक है चल यह तर दीजिए एसी तोलो गा यह तोट जागा चल यह तोट जागा चल्ए परच्छे दीजिए अप्र मेरा जानते हैं आसा राम का नाम जानते तो एसो को कि नी जानेंगे भई मेरा स्कूल का नाम राइजिंग चिल्डर ने के एंगे है क्लास फिफ्थ ट्रेन में कितना मुझा रहा है कैसे हैं बहुत बहुत अच्छी तो आपको इसा क्यों आपका नाम हमारी समझ में नी आएगा कि मेरा मास्ता का साई में कोई नी बोल पाया है थाइन की थांक यू खालो जी मैं ओम शर्मा हूं और मैं इसमें आई डबलू हूं रेल भारती रेल में और मैं मुरादावास से आत्रा कर रहा हूं लखनौ के लिए और इस अंदर विव से तहत बहुत सारे स्टेशनों का काया कल्प कर दिया है और आप देख रहे हैं कितना सांदर एटमोस्फियर और खाने की बड़िये वबस्ता है सारे बेंजन मिल रहे हैं और लगवग तीन गंटे में लखनौ के यात्रा कर रहे हैं तो समय की काफी बचत हो रही है